डॉगी का नाम नूरी रखने का मामला, राहुल गांधी के खिलाफ याचिका पर सुनवाई टली। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष व सांसद राहुल गांधी के खिलाफ दाखिल याचिका पर बुधवार को प्रयागराज की एमपी एमएलए नेशनल कोर्ट में सुनवाई टल गई। स्पेशल जज एमपी एमएलए नवनीत सिंह ने मौजूद न होने के चलते सुनवाई टली। अब इस मामले में 4 दिसंबर को सुनवाई होगी। अगली सुनवाई में एमपी एमएलए कोर्ट में शिकायतकर्ता मोहम्मद फरहान का बयान दर्ज होगा। एआईएमआईएम प्रदेश प्रवक्ता मोहम्मद फरहान ने राहुल गांधी के खिलाफ याचिका दायर की है। राहुल गांधी ने गोवा से लेकर के अपनी मां सोनिया गांधी को 4 अक्टूबर को एक कुत्ता भेंट किया था, जिसका नाम उन्होंने नूरी रखा। राहुल गांधी द्वारा कुत्ते का नाम नूरी रखने को लेकर के ये याचिका दायर की गई है। एआईएमआईएम प्रदेश प्रवक्ता मोहम्मद फरहान का आरोप है कि नूरी नाम रखने से मुस्लिम समुदाय की धार्मिक भावनाएं आहत हुई है, जिसे सुनवाई के लिए एमपी एमएलए कोर्ट में ट्रांसफर किया। मोहम्मद फरहान का आरोप है कि राहुल गांधी के इस कृत्य से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मुस्लिम समुदाय की भावना आहत हुई है। ये शब्द विशेषकर मुस्लिम धर्म से संबंधित है। नूरी शब्द इस्लाम धर्म में पैगंबर मोहम्मद साहब से संबंधित है। कहा गया कि कुरान पाक में नूर शब्द बयालीस बार आया है और नूर का पर्यायवाची ही नूरी है। पैगंबर मोहम्मद साहब को भी नूरी बशर कहा गया है। साथ ही मुस्लिम समाज की बेटियों का नाम भी नूरी रखा जाता है। इस्लाम में नूरी शब्द को बेहद पवित्र माना गया है। मुस्लिम धर्म के कई उलेमा उसे जिनके नाम से नूरी लगा है। मोहम्मद फरहान ने लोगों की धार्मिक भावनाओं को आहत करने व अपमानित करने के लिए राहुल गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। मोहम्मद फरहान ने राहुल गांधी से मुस्लिम समुदाय से माफी मांगने की मांग की है, लेकिन उन्होंने माफी मांगना तो दूर, इस पर अफसोस भी नहीं जाहिर की।